ये वो ऐतिहासिक जेल है जहां ब्रिटिश शासन के दौरान स्वतंत्रता सेनानियों को रखा जाता था। इसे अब म्यूजियम में तब्दील कर दिया गया है ताकि देश के लिए अपनी जान न्यौछावर करने वालों के बारे में आने वाली पीढ़ियां भी जान सकें। एक सौ सोलह साल पुराने कोलकाता के इस अलीपुर सेंट्रल जेल में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान नेताजी सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू, श्री अरबिंदो, शरद चंद्र बोस, विधान चंद्र राय जैसे दिग्गज नेता रहे थे। इस जेल में कई स्वतंत्रता सेनानियों को फांसी भी दी गई थी। उन्नीस सौ छह में बने अलीपुर केंद्रीय सुधार गृह को दो हज़ार उन्नीस में सुरक्षा उद्देश्यों के चलते बंद कर कैदियों को दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया गया था। मरम्मत और नवीनीकरण के बाद इसे म्यूजियम में बदल दिया गया और अब पहली बार इसे जनता के लिए खोल दिया गया है, जिसे ममता सरकार की तरफ से नवरात्र का गिफ्ट कहा जा रहा है। स्वतंत्रता सेनानियों पर ढाए गए अंग्रेजों के जुल्म की गवाह इस जेल को म्यूजियम में बदले जाने के बाद अब ज्यादा संख्या में लोगों के यहां पहुंचने की उम्मीद की जा रही है।
हमारे जो आने वाले जो पीढ़ियां हैं वो जैसे हमारे वो सब नेता को ना भूल जाएं। ये अपने लिए एक हेरिटेज है, एक हिस्ट्री है और कलकत्ता का ये कल्चरल हब है। आस्ते करेंगे या इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट करेंगे, बहुत कुछ अभी इसमें जोड़ना है और आस्ते आस्ते ये एक जगह बन जाएगा जो शायद ही विश्व में कहीं पर दिखाई देगा। हाँ, ये हमारे मुख्यमंत्री सी एम के तरफ से हमारे कलकत्ता के लोगों के लिए, भारतवर्ष के लोगों के लिए हमारे ममता बनर्जी का यह है पूजा गिफ्ट।
यहाँ एक लाइब्रेरी, एक कैफेटेरिया, एक प्रदर्शनी केंद्र के अलावा लाइट एंड साउंड शो की व्यवस्था का लोग फायदा उठा सकेंगे। एंट्री टिकट तीस तो light and sound show ticket की कीमत सौ रुपए होगी। जिन सेल और इमारतों में नेताजी सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू और चितरंजन दास रुके, उन्हें भी इस म्यूजियम में संरक्षित किया गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, crime tak.